नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel पर। आज की बड़ी खबरें और मुख्य समाचार लेकर आए हैं इस वीडियो में। हर बड़ी खबर को जानेंगे, एक एक करके आप तक मुख्य समाचार पहुंचाएंगे, तो आप भी हमारे साथ वीडियो में लगातार बने रहिएगा। वहीं अगर आप लोग भी मानते हैं कि 2024 के आम चुनाव में इंडिया गठबंधन भारी बहुमत से जीत हासिल करेगा, सरकार बनाएगा केंद्र में, तो लाइक कीजिएगा वीडियो को और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी तक सबसे पहले पहुंचे। इस समय की बिग ब्रेकिंग न्यूज़ निकल के आ रही है। CJI DY चंद्रचूड़ जोरदार तरीके से भड़के हैं, नाराज हो गए। जी हां दोस्तों, आखिर क्या कुछ मामला था? CJI वैसे आमतौर पर बहुत कम ही नाराज होते हैं या फिर गुस्सा दिखाते हैं, लेकिन दोस्तों सुप्रीम कोर्ट में एक अर्जी पर सुनवाई करते हुए मुख्य न्यायाधीश भड़क उठे और याचिकाकर्ता को फटकार लगाई। दोस्तों क्या कुछ मामला है? दोस्तों आप सभी को बताते चलें, चीफ जस्टिस की बेंच के सामने केरल में बंधक बनाकर रखे गए हाथियों से जुड़ी एक याचिका आई, जिस पर सुनवाई हुई। चीफ जस्टिस ने यह याचिका देख के खासा नाराज हो गए। उन्होंने कहा कि स्थानीय अदालत यानी कि हाई कोर्ट को इसकी ज़्यादा समझ होगी, इसलिए आप हाई कोर्ट जाइए और सुप्रीम कोर्ट हर एक मामले में दखल नहीं दे सकता है, ना तो हर एक मामले की सुनवाई कर सकता है। दोस्तों आप सभी को बताते चलें, चीफ जस्टिस ने गहरी नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि इस तरह की याचिकाएं बेवजह सुप्रीम कोर्ट का बोझ बढ़ाती हैं। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, उसके बाद CJI ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट हर मामले में दखल नहीं दे सकता है, हम छोटी-छोटी चीज़ें मैनेज थोड़ी ना कर सकते हैं और ना ही देश चला सकते हैं। यहाँ पर CJI इसी पूरी बात पे नाराज हो गए हैं दोस्तों और बड़ी बात कही है। इसी के साथ एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है। दोस्तों इस समय एक बड़ी खबर निकल के आ रही है, एजुकेशन और बीजेपी के बीच 36 का आंकड़ा है। जी हां दोस्तों, आप सभी को पूरी खबर बताते चलें, देश में लगातार बीजेपी का ग्राफ डाउन होता जा रहा है और दूसरी तरफ दोस्तों congress पार्टी का ग्राफ बढ़ता जा रहा है। पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और उसके बाद लोकसभा चुनाव। और उससे पहले बड़ी खबर निकल के आई है कि पढ़ाई और बीजेपी के बीच 36 का आंकड़ा है। यह बात देखी गई है कि जिन राज्यों में ज़्यादा साक्षरता दर होती है वहां पर लोग बीजेपी को बहुत ही कम वोट करते हैं। और वहीं दोस्तों जहां पर एजुकेशन रेट बहुत ही लो कम होता है वहां पर बीजेपी का ग्राफ ऊपर होता है, यानी कि वहां के लोग, उस राज्य के लोग बीजेपी को ज़्यादा वोट करते हैं। दोस्तों एजुकेशन और बीजेपी के बीच जो 36 का आंकड़ा है उसे इस बात से आसानी से समझा जा सकता है कि साल 2019 में हुए आम चुनाव में बीजेपी को कुल वोट 38% प्राप्त हुआ था। और वहीं दोस्तों उस समय देश में अशिक्षित लोगों की तादाद भी लगभग इसी के आसपास यानी कि 38% थी, जिससे ठीक यहाँ पर अंदाज़ा लग रहा है कि अशिक्षित लोग ही बीजेपी को ज़्यादा वोट करते हैं, जबकि पढ़े लिखे लोग सोच समझकर वोट करते हैं। दोस्तों जहां पर हाई एजुकेशन रेट होता है वहां बीजेपी डाउन है। क्या दोस्तों आप लोग इस बात से सहमत हैं या फिर नहीं? आप भी अपनी राय जरूर बताइए खबर को लेकर कमेंट बॉक्स में। चलिए एक और खबर की तरफ चलते हैं।
दिल्ली शराब नीति मामले में मनीष सिसोदिया को मिल सकती है आज सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत। जी हां दोस्तों, जमानत को लेकर सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई होनी है। दिल्ली के पूर्व deputy CM Manish Sisodia money laundering के आरोपों को लेकर जेल में बंद हैं। वहीं दोस्तों, मनीष सिसोदिया की बेल को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है और वे लंबे समय से जेल में बंद हैं। उनकी जमानत याचिका पर सुप्रीम कोर्ट आज सुनवाई करने वाला है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने ईडी से सबूत मांगे थे, तब ईडी ने कहा था उनके पास फिलहाल कोई सबूत मौजूद नहीं है, सिसोदिया के खिलाफ सिर्फ गवाह हैं। वहीं दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने भी स्पष्ट किया था, ईडी को फटकार लगाई थी कि अगर आपके पास सबूत नहीं है तो आपका केस दो मिनट भी नहीं टिकेगा। और यहाँ पर दोस्तों, अब ईडी बुरी तरीके से फंस चुकी है। कहें तो सिसोदिया की बेल एक तरीके से मंजूर हो सकती है। अभी तक जैसे सुनवाई हुई है उसके आधार पर यह खबर निकल के आई है। मनीष सिसोदिया की ओर से वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी सुप्रीम कोर्ट में पैरवी कर रहे हैं। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, जस्टिस खन्ना की बेंच ने ईडी से सबूत के लिए कहा था और यहाँ पर ईडी के पास कोई सबूत नहीं है, फिर भी सिसोदिया को यहाँ पर बंद रखा गया है जेल में। इसके खिलाफ ये बड़ी सुनवाई होने वाली है। इसी के साथ एक और खबर की तरफ चलते हैं। मध्य प्रदेश में देखने को मिली है राहुल गांधी की सुरक्षा में भारी चूक। जी हां दोस्तों, राहुल गांधी यहां पर प्राइवेट प्लेन से मध्य प्रदेश के सतना में एक रैली को संबोधित करने पहुंचे थे और वहीं वहां पर मौजूद गोदी मीडिया के पत्रकारों ने राहुल गांधी की सुरक्षा में सेंध लगा दी। दोस्तों, बाद में उन्हें वहां पर भगाया गया। दोस्तों, आपको बताते चलें, गोदी मीडिया ने यहां पर राहुल गांधी को चारों तरफ से घेर लिया। जब वहां प्लेन से उतरे, वैसे ही सुरक्षा घेरा तोड़ के गोदी मीडिया उनके पास पहुंच गई। दोस्तों, राहुल गांधी का चार्टर्ड प्लेन जैसे ही सतना एयरपोर्ट पर लैंड हुआ तो बड़ी संख्या में पत्रकार उनके पास पहुंच गए। राहुल गांधी प्लेन से बाहर तो आए, लेकिन भीड़ देखकर वापस प्लेन में चले गए। जब वहां पर से इन मीडिया कर्मियों को हटाया गया तब राहुल गांधी प्लेन से उतरे और यहां पर फिर जाकर उन्होंने रैली स्थल की ओर रवानगी ली। देख सकते हैं राहुल गांधी को लेकर ये बड़ी खबर निकल के आई। दोस्तों, इसी के साथ एक और बड़ी खबर की तरफ चलते हैं। बिहार में हुए ट्रेन हादसे पर बोले हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, तय हो रेलवे व केंद्र की जवाबदेही, देना चाहिए रेल मंत्री को इस्तीफा। जी हां दोस्तों, congress अध्यक्ष खड़गे ने बिहार के बक्सर में आनंद विहार से कामाख्या नॉर्थ ईस्ट एक्सप्रेस दुर्घटना में यात्रियों की मौत पर शोक व्यक्त किया और रेलवे और केंद्र सरकार की जवाबदेही तय करने की मांग की। वहीं congress के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने भी हादसे में यात्रियों की मौत पर शोक व्यक्त किया और घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना की है। यहाँ पर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि इस पूरे मामले पर गंभीरता से विचार किया जाना चाहिए और जिसकी भी जवाबदेही है उसे तय करना चाहिए। और यहाँ पर इसके साथ ही खड़गे ने कहा है कि रेल मंत्री को नैतिकता के आधार पर इस्तीफा देना चाहिए। और दोस्तों, कुछ इसी प्रकार की मांग यहाँ पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दोहराई। उन्होंने कहा कि जब हम रेल मंत्री हुआ करते थे तो अगर ऐसा कोई हादसा होता था उसकी नैतिकता के आधार पर जिम्मेदारी लेते हुए इस्तीफा भी दिया जाता था, लेकिन अब यह देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पर दोस्तों बड़ी खबर निकल के आई है। इसी के साथ एक और ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है। मध्य प्रदेश विधानसभा में यहाँ पर ज़बरदस्त तरीके से कांग्रेस पार्टी ने चुनाव प्रचार की शुरुआत की है। दोस्तों मुख्यमंत्री रहे कमलनाथ ने एक बार फिर से बीजेपी को निशाने पर लिया है और बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा कि सौदे और धन से चल रही है बीजेपी सरकार, युवा नहीं है इनकी प्राथमिकताएं, इन्होंने किया है बहुत ही घोटालों का काम। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश में इस बार अनुमान है कि कांग्रेस पार्टी सत्ता में वापसी कर सकती है। रुझान भी कुछ ऐसे ही बता रहे हैं और जिस प्रकार से बीजेपी में खलबली मची है उससे भी संकेत मिल रहे हैं कि बीजेपी सत्ता से जाने वाली है और कांग्रेस पार्टी सत्ता में आ सकती है। वहीं राहुल_गाँधी और प्रियंका गांधी भी इस समय मध्य प्रदेश में जमे हैं, जहां पर वे लोग जन आक्रोश रैलियां कर रहे हैं। बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है कांग्रेस पार्टी ने, पूरी दम लगा रही है कांग्रेस पार्टी और बीजेपी सरकार के भ्रष्टाचारों को उजागर भी किया जा रहा है। एक के बाद एक कई रिपोर्ट कांग्रेस पार्टी साझा कर रही है जिसमें बीजेपी के घोटाले शामिल हैं, उनका खुलासा जनता के सामने किया जा रहा है। मध्य प्रदेश से बड़ी खबर आई है, एक और ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। छत्तीसगढ़ को लेकर कांग्रेस पार्टी ने बड़ा बयान जारी किया है। छत्तीसगढ़ में कम से कम 75 सीटें जीतने का है लक्ष्य, जल्द जारी की जाएगी उम्मीदवारों की सूची। जी हां दोस्तों, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना को लेकर जोरों पर तैयारी है कांग्रेस पार्टी के दोस्तों। वहीं दोस्तों छत्तीसगढ़ में एक बार फिर से सत्ता में वापसी के लिए कांग्रेस पार्टी पूरी मेहनत के साथ जुटी है। कांग्रेस पार्टी ने कहा कि आगामी विधानसभा चुनाव के लिए हम पूरी तरीके से तैयार हैं। आज हम लोगों के बीच अपना नारा भरोसा बरकरार फिर से कांग्रेस सरकार लेकर जा रहे हैं। कांग्रेस पार्टी ने कहा कि राहुल_गाँधी ने छत्तीसगढ़ में किसानों, आदिवासियों और गरीबों से जो वादा किया था कांग्रेस सरकार ने उसे पूरा करके दिखाया है। यहाँ पर बीजेपी को भी निशाने पर लिया है कांग्रेस पार्टी ने। दोस्तों आज की बड़ी खबरें और मुख्य समाचार थे ये आप सभी तक पहुँचाए हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।